पहले रश्मिका मंदाना फिर काजोल देवगन और अब आलिया भट बीते कुछ दिन बॉलिवुड एक्टरस के लिए काफी मुश्किल रहे हैं एक के बाद एक एक एक्टरस डीप फेक वीडियो का शिकार होती जा रही है रश्मिका मंदाना और काजोल के बाद अब बॉले वो दीवा आलिया भट का भी डीप फेक वीडियो सामने आ चुका है सोचल मीडिया पर आलिया का एक बोल्ड वीडियो सामने आया है जो खूप तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में एक लड़की बैड पर लेटी हुई नजरा रही है और कैमरे को देखकर अश्लील इशारे कर रही है हाला कि वीडियो में नजरा रही ये लड़की आलिया भट नहीं है जी हां बलकि ये लड़की कोई और है इस लड़की के चहरे के उपर आलिया भट के चहरे को मौर्फ कर लगाया गया है वहीं अगर आप इस वीडियो को गौर से देखेंगे तो ये आपको edited वीडियो लगेगा आलिया का ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है वहीं उनके फैंस इस वीडियो पर अपनी नाराजगी भी जाहिर करते नजर आ रहे है वहीं काजोल की बात करें तो उनके deep fake वीडियो में एक्ट्रिस कैमरा के सामने कपड़े चेंज करती नजर आई थी हाला कि बाद में ये साफ कर दिया गया कि ये काजोल नहीं है बलकि एक सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर है उन्होंने अपने इस वीडियो को टिक टॉक पर शेयर किया था जो काफी वाइरल हुआ था बता दे कि इस वीडियो को उन्होंने जून के महिने में शेयर किया था मही रश्मे का मंदारा ने भी अपनी डीप फेक वीडियो पर चिंता जाहिर की थी उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी पर एक लंबा पोस्ट शेयर करके लिखा था कि उन्हें बहुत ढड़ लग रहा है ऐसी चीजें आगे किसी भी लड़की के साथ हो सकती है और जैसी उन्होंने चेतावनी दी थी वैसी ही चीजें होती नजर आ रही है लेगिन आपको क्या लगता है सरकार को इस मामले में क्या कदम उठाने चाहिए हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए